जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्या आपके घर में भी लगे बिजली के उपकरण बार-बार ख़राब हो रहे हैं? और अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है तो ये आपके परिवार पर राहु की कुदृष्टि पड़ने का संकेत है। और अगर आप चाहते हैं कि नए साल से आपके साथ ऐसा ना हो तो आपको तुरंत से ये उपाय करने की ज़रूरत है। कि आपके घर में लगे हुए बिजली की जो चीज़ें हैं वो बार-बार ख़राब हो जाती हैं, आपको बार-बार उनको ठीक कराना पड़ता है और ऐसे में आपके बहुत सारे पैसे खर्च हो जाते हैं। तो समझ जाइए कि आप पर राहु ग्रह की बुरी दशा चल रही है। वास्तुशास्त्र के मुताबिक राहु के नकारात्मक प्रभाव की वजह से चल रहे काम भी बिगड़ने लगते हैं। इन्हीं में से एक काम बिजली के उपकरणों का बार-बार खराब होना है। कहा जाता है कि राहु के अशुभ प्रभावों की वजह से घर में कलह कलेश छा जाती है और माँ लक्ष्मी भी घर छोड़ के चली जाती हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि हमें इस केस में क्या करना चाहिए। वास्तुशास्त्र की अगर हम बात करें तो उसके मुताबिक घर में अलग तरीके से रखे गए बिजली के सामान वास्तु दोष लेकर के आते हैं। हमेशा ही बिजली के सामानों को अच्छे तरीके से रखना चाहिए। अगर वो खराब तरीके से रखे गए हैं तो इससे वास्तु दोष लगता है। राहु की कुदृष्टि की वजह से घर में रखे हुए जितने भी इलेक्ट्रॉनिक सामान हैं वो बराबर खराब होने लग जाते हैं और इनका इस तरीके से खराब होना संकेत करता है कि परिवार धीरे-धीरे बड़े संकट में फंसने वाला है। इसकी वजह से परिवार की आर्थिक हालत भी बिगड़ने लगती है। हालांकि कुछ खास वास्तु उपाय करने से बिगड़ रही परिस्थिति को ठीक किया जा सकता है। तो चलिए जान लेते हैं ऐसे ही उपायों के बारे में। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। राहु के दुष्प्रभावों से बचने के लिए आपको बिजली के सामानों को घर में सही ढंग से रखना है। अगर बिजली के कुछ ऐसे उपकरण हैं जिनका आपको लंबे वक्त तक इस्तेमाल नहीं करना है तो उन्हें आपको स्टोर रूम में डाल देना चाहिए, जैसे कि हीटर या फिर अगर हम एसी की बात करें या फिर कूलर की अगर हम बात करें, अगर ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपने फिट नहीं की हुई हैं और आप उनको कमरे में रख कर के ऐसे ही यूज़ करते हैं तो जब भी उनका मौसम ना हो तो आपको उनको स्टोर रूम में सही तरीके से रख देना चाहिए या फिर कहीं अलमारी में या फिर सेफ में रख देना चाहिए। ऐसा करने से वो ख़राब होने से बच जाएंगे। बिजली के सामान किसी प्रशिक्षित यानी कि ऐसे कारीगर को दिखाएं जिसको उसकी अच्छे से जानकारी हो। कम जानकार व्यक्ति से बिजली के सामान लगवाने से बाद में दिक्कत झेलनी पड़ती है। हम उस समय पैसे तो बचा लेते हैं, लेकिन ऐसा बचाया हुआ पैसा किसी काम नहीं आता, क्योंकि फिर बाद में वो चीज़ें बार-बार ख़राब होती हैं। तो आप अपने सामान को किसी प्रशिक्षित कारीगर से ही लगवाएं, उसी से ही ठीक करवाएं। आप जिन उपकरणों को लगवा रहे हैं वो बढ़िया क्वालिटी के होने चाहिए, जिससे उनकी आयु लंबी रहे और वो लंबे वक्त तक आपका साथ दे सकें। ये बात बिल्कुल सही है कि बढ़िया क्वालिटी की जो चीज़ें होती हैं वो थोड़ी महंगी होती हैं, लेकिन अगर आप इन चीज़ों को लगवा लेंगे तो आपके सालों साल आपको कोई भी दिक्कत नहीं देंगी और आपका पैसा भी बचेगा। अगर आपके बिजली के जो सामान हैं वो जल्दी जल्दी ख़राब हो रहे हैं तो शनिवार के दिन किसी नज़दीकी मंदिर में बिजली के कोई एलईडी बल्ब या फिर कोई भी छोटा सा इलेक्ट्रॉनिक सामान दान कर दे। साथ ही रोज़ाना मंदिर में पूजा पाठ और शिवलिंग पर जल अर्पित करने से राहु की जितनी भी नकारात्मक प्रभाव हैं वो खत्म हो जाते हैं। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।